सभी दर्शकों को राधे राधे। दोस्तों, krishi paryavekshak भर्ती परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी हो गया था 21 जनवरी को। आज हम वीडियो बना रहे हैं 25 जनवरी को। एक बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि क्या 29 जनवरी को जो क्वेश्चन मैटर पर सुनवाई है, क्या होगा इनका? क्या ये रद्द हो जाएंगी या फिर ये रद्द कर दी गई हैं या फिर बोर्ड ने इनको रद्द मान लिया है या फिर क्या होगा? क्योंकि बोर्ड ने रिजल्ट निकाल दिया है, अब क्या बोर्ड बार बार रिजल्ट निकालेगा? तो बहुत सारे सवाल हमारे जो कुछ दर्शक हैं उनके आ रहे थे। चलिए आज थोड़ा बहुत जवाब देने की हम कोशिश करेंगे कि क्या होगा आखिरकार। सवाल है कि रिजल्ट बोर्ड ने निकाल दिया है, अब कोर्ट में जिन प्रश्नों पर सुनवाई नहीं हुई है, जोधपुर जो हाई कोर्ट था उसका जो काफ़ी लंबा चौड़ा फैसला था, पीडीएफ थी, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन थे जो छूट गए थे या जिनका उसमें जवाब नहीं था। जैसे कक्षस्थ कलिका थी, एक किचन था, किचन गार्डनिंग बेमौसमी गार्डनिंग वाला था, और एक रॉक फॉस्फेट वाला था, और कुछ एक दो क्वेश्चन और हैं। तो वो क्वेश्चन क्या है, उनका वहाँ पर जो सुनवाई थी जोधपुर हाई कोर्ट में वो नहीं हुई थी, या फिर जो जोधपुर हाई कोर्ट का फैसला आया था उनका जो विवरण था उन क्वेश्चनों से संबंधित किसी भी प्रकार का विवरण उनमें नहीं दिया गया था। तो क्या होगा आखिरकार? और बोर्ड ने रिजल्ट जारी कर दिया। रिजल्ट जारी हुआ, सबको उम्मीद नहीं थी, अचानक एकदम रिजल्ट। सारे जो ज्ञानी महाज्ञानी थे कोई आइडिया नहीं लगा पाया रिजल्ट के बारे में, और अचानक से संशोधित परिणाम बोर्ड की साइट पर आ जाता है। धड़कनें तेज हो जाती हैं कि आखिरकार होगा क्या, अब क्या होगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो जयपुर हाई कोर्ट में याचिकाएं लगी हुई हैं प्रश्नों पर, तो उन पर सुनवाई जरूर होगी। बिल्कुल वकील उन पर बहस करेंगे, तर्क वितर्क होंगे। उसके बाद अगर जो याचिका पक्ष है, जैसे किचन गार्डनिंग पर लगाई हुई है, किसी ने डिलीट के लिए लगाई हुई है, रॉक फॉस्फेट पर रॉक फॉस्फेट के लिए लगाई हुई है, कक्षस्थ कलिका पर आउट ऑफ सिलेबस के लिए लगाई हुई है, अगर तर्क वितर्क जरूर वकीलों की बहस होगी, सुनवाई होगी, और उसमें अगर याचिका पक्ष अपनी बात रख पाता है, केस जीत पाता है, तो ये रिजल्ट दोबारा बिल्कुल रिवाइज हो सकता है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि भाई नहीं, अब कोई रिजल्ट जार रिवाइज नहीं होगा, तो दोस्तों वो आप बिल्कुल बहुत ही गलत सोच रहे हो। रिजल्ट बिल्कुल रिवाइज होगा, आप क्वेश्चन रिवाइज होने दो तो रिजल्ट ज़रूर रिवाइज होगा। लेकिन अगर याचिका का जो, जैसे प्रश्नों का जो मैटर है, अगर उसमें कोई सबूत की कमी आ जाती है, मजबूत पक्ष अगर नहीं रख पाता है, तो ही रिजल्ट दोबारा नहीं होगा, इसी रिजल्ट को रखा जाएगा। अगर एक भी क्वेश्चन रिवाइज होता है तो बिल्कुल रिजल्ट दोबारा से जारी किया जाएगा। अब ये पूछ रहे हैं कि भाई अगर जब बोर्ड ने फिर रिजल्ट क्यों जारी किया, बोर्ड को रिजल्ट जारी नहीं करना चाहिए था। तो देखिए दोस्तों, जोधपुर हाईकोर्ट ने निर्णय दे दिया, उसके बाद रिजल्ट जारी करने में ऐसी कोई लंबी चौड़ी कॉपियाँ, आजकल कंप्यूटर में सारा सॉफ्ट डाटा होता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। सॉफ्ट डाटा कंप्यूटर में होता है, सॉफ्ट डाटा यानी कि मतलब जो एक बार कॉपी स्कैनिंग हो जाती है उसका डाटा पूरा कंप्यूटर में रहता है बोर्ड के पास, तो उसको ऐसे दोबारा रिजल्ट करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और अगर मैं कह रहा हूँ, अगर जयपुर हाई कोर्ट से कोई भी किसी भी एक प्रश्न में भी अगर बदलाव होता है तो बिल्कुल जो रिवाइज होगा, और अगर बदलाव नहीं होगा, और जहाँ तक मेरा जो खुद पर्सनल आइडिया है दोस्तों, वो मुझे लग रहा है कि एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन में बदलाव हो सकता है, ऐसा कुछ सुनने में या फिर जो हमारे थोड़े बहुत गुप्त सूत्र हैं, ज़्यादा तो काम करते नहीं, ऐसा लग रहा है कि हाँ कुछ बदलाव होने की संभावना है। फिफ्टी फिफ्टी है, पूरा मैं नहीं कह सकता, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी चांस बिल्कुल हैं। मेरा तो आइडिया, मेरा खुद का आइडिया तो सौ परसेंट है कि हाँ ज़रूर जयपुर हाई कोर्ट एक दो क्वेश्चन चेंज कर सकता है, लेकिन फिर भी चलो बोर्ड ने कुछ सोच समझ रिजल्ट जारी किया होगा, ये भी हो सकता है, ऐसा कुछ अनुमान लगा रहे हैं। तो अब उनतीस तारीख को ही पता चलेगा कि क्या क्या रिजल्ट रहेगा। लगता है भाई, मुझे तो बिल्कुल लगता है कि हाँ क्वेश्चन रिवाइज चाहे कुछ भी हो, एक दो चेंज हो सकता है और होने लायक है। अब अगर कोई ऐसा मजबूत पक्ष नहीं पेश हो पाया तो बाई चांस बिल्कुल नहीं हो सकता। लेकिन कुछ लोग ये कह रहे थे कि भाई याचिका खारिज हो जाएंगी, ये हो जाएगा, तो देखिए कानून में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि बोर्ड जाके कह दे कोर्ट से कि हाँ भाई ये याचिका खारिज कर दो, तो ऐसा कोई नहीं है। अगर किसी ने किसी पक्ष पे, किसी क्वेश्चन पे याचिका लगाई है तो उस पर सुनवाई होगी, और सुनवाई के बाद जो पीडीएफ पीडीएफ जारी की जाएगी, उसके बाद एक पीडीएफ जारी होती है, जैसे जोधपुर हाईकोर्ट ने पीडीएफ जारी की थी, उसमें सारा बताया था कि भाई इसको इस वजह से नहीं किया गया, तो उसमें बाकायदा पूरा आपको निष्कर्ष निकाल के दिया जाएगा भाई हमने इसलिए नहीं किया या फिर किया तो इसलिए किया। तो ऐसा नहीं है कि आपको अंधेरे में नहीं रखा जाएगा। तो सारा जो परिणाम है वो उनतीस तारीख को निकल के सामने आएगा।